Trick2Learn classes में आपका स्वागत है। आज हम अपना Current Affairs देखेंगे और आज का हमारा Current Affairs 22 July 2023 से 24 July 2023 का है। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, वार्षिक बोनालू महोत्सव, उम, कहाँ मनाया गया? तो यह मनाया गया है हैदराबाद में। अब इसके बारे में जानें तो ये तेलुगु में बोनाम शब्द का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो बर्तन में मीठा भोजन है जो देवी माँ को एक भेंट के रूप में चढ़ाया जाता है। तो ये महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? हैदराबाद में मनाया जाता है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि बोनालू महोत्सव जो बनाया मनाया जाता है उसमें आ, ये बोनाम का शाब्दिक अर्थ क्या है, तो आप क्या बता देंगे? बर्तन में मीठा भोजन जो देवी माँ को भेंट किया जाता है वही होता है। ठीक है, चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। राष्ट्रीय झंडा अंगीकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो यह जो राष्ट्रीय झंडा अंगीकरण दिवस होता है वो हर वर्ष 22 जुलाई को मनाया जाता है। अब ये 22 जुलाई को ही क्यों मनाया जाता है, तो थोड़ा सा इसके इतिहास के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले 22 जुलाई 1947 को ही संविधान सभा ने इसी दिन देश के आधिकारिक ध्वज को अपनाने का फैसला किया था। इसीलिए ये क्यों मना, कब ये 22 जुलाई को हर वर्ष मनाया जाता है। अब तो राष्ट्रीय ध्वज के बारे में थोड़ा जान जाते हैं। तो राष्ट्रीय ध्वज के जो निर्माता या शिल्पकार होते हैं वो श्री पिंगली वेंकैया जी हैं। राष्ट्रीय ध्वज गीत हमारा क्या है? तो वो है विजयी विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा। अब ये जो राष्ट्रीय ध्वज है, ध्वज गीत है, उसके रचनाकार कौन है? तो उसके रचनाकार है श्री श्यामलाल गुप्ता, जिन्हें पार्षद भी बोला जाता है। ठीक है, अब ये जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज होता है उसमें लंबाई चौड़ाई का अनुपात क्या होता है? तो वो होता है तीन संबंधे दो का अनुपात हमारे राष्ट्रीय ध्वज का होता है। और ये तो हमेशा क्वेश्चन, जो ये क्वेश्चन है वो हमेशा एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। किस पीएसयू को जीईएम द्वारा द राइजिंग स्टार अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह कोल इंडिया को जो है वो इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब आप पीएसयू इसमें टर्म यूज किया है तो आप ये सोच सकते हैं कि पीएसयू है क्या, या फिर अक्सर क्वेश्चन भी में फुल फॉर्म पूछ लेता है। तो पीएसयू का फुल फॉर्म जो है वो है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। ठीक है, और जो जीईएम है वो है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस। ठीक है, मतलब ये एक ऐसा पोर्टल है जिसके, जिसके द्वारा मतलब अपने सामानों का खरीद किया जाता है। तो इसमें खरीद की बढ़ो, बढ़, ये बढ़त के लिए ये कोल इंडिया ने इसमें अच्छा काम किया है, इसीलिए पीएसयू के द्वारा ये, ये इसको, सॉरी, इसीलिए जीईएम के द्वारा इसे द राइजिंग स्टार अवार्ड से सम्मानित किया गया है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री सूक्ष्म उद्यमी दुर्घटना बीमा योजना किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? तो यह उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है। अब इसके बारे में जानें तो इसके तहत पाँच लाख रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाएगी जो दुर्घटना बीमा योजना है इसके तहत। ठीक है, अब थोड़ा अपने उत्तर प्रदेश के बारे में जान जाते हैं। तो हमारे उत्तर प्रदेश राज्य का गठन 24 जनवरी 1950 को हुआ। यह इसकी राजधानी लखनऊ है।
यहाँ इस के राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल जी हैं और यहाँ के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी हैं। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। तो इसमें देखिए आपको इसमें थोड़ा सा चीज़ें समझ में आएंगी इस फिगर से। जैसे ये क्या है, छोटे उद्यमियों को योगी सरकार द्वारा दिया गया तोहफा है, ठीक है। और इसे कैबिनेट की मंजूरी मिल चुकी है। इसमें क्या होगा, उद्यमियों को मिलेगा पाँच लाख तक का बीमा, ठीक है। और इसमें साठ लाख तक, साठ साल तक के उद्यमी कर सकेंगे आवेदन। अगर आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये जो बीमा योजना है उसमें किस वर्ष तक के उद्यमियों द्वारा इसे प्राप्त किया जा सकता है, तो आप क्या आंसर दे देंगे, साठ साल तक के उद्यमियों द्वारा इसे प्राप्त किया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन I M O में उम्मीदवारी किस देश ने प्रस्तुत की है? तो यह किया है हमारे भारत देश ने, ठीक है। अब ये I am ओ जो है अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, इसका फुल फॉर्म आपसे पूछेगा तो हिंदी में तो आप बता देंगे अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, लेकिन अगर अंग्रेजी में पूछता है तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन इसका जो है वो फुल फॉर्म है। इसका मुख्यालय लंदन यूनाइटेड किंगडम में है, ठीक है। और ये जो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन है इसका गठन हुआ था सत्रह मार्च उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को। ये जो दिखाया जा रहा है वो आपके I am ओ का लोगो है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Global incredible Inc leadership award से किसे सम्मानित किया गया? तो यह सम्मानित किया गया है जी किशन रेड्डी जी को, ठीक है, जो कि है केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री, ठीक है। अब इसके बारे में जानें, इस अवार्ड के बारे में, तो अमेरिका के मैरीलैंड राज्य के प्रतिष्ठित नागरिक द्वारा पर्यटन और भारत की समृद्ध संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए इसे प्रदान किया जाता है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पुस्तकालय महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो यह इस बार नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा और यह संस्कृति मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जाएगा पाँच से छः अगस्त 2023 को, ठीक है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ जल नवाचारों के लिए प्रतिष्ठित एनी पुरस्कार किसने जीता? देखिए इस क्वेश्चन में ऑलरेडी एक क्वेश्चन छिपा हुआ है कि जो एनी पुरस्कार है वो किससे संबंधित है, तो आप क्या बता देंगे, स्वच्छ जल में नवाचारों के लिए यह पुरस्कार इससे संबंधित है, ठीक है। अब ये इस बार मिला किसे है, तो ये मिला है प्रोफेसर थल, थलपिल प्रदीप जी को, ठीक है। अब ये जो है वो आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर हैं, ठीक है। इन्हें टी प्रदीप के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो अवार्ड है एनी पुरस्कार, इसकी स्थापना हुई थी 2007 में, ठीक है। अब ये अवार्ड दिया किसके द्वारा जाएगा, तो ये इटली के राष्ट्रपति सर्जियो मटारेला जी द्वारा प्रोफेसर टी प्रदीप जी को दिया जाएगा। ये हमारे दिखाया जा रहा है टी प्रदीप जी। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। रेलवे सुरक्षा बल के प्रमुख महा या महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? देखिए प्रमुख के नाम से भी क्वेश्चन पूछ सकता है और महानिदेशक के नाम से भी पूछ सकता है, और नियुक्तियों से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये मनोज यादव जी को चुना गया है, मतलब मनोज यादव जी जो है वो रेलवे सुरक्षा बल, जिसे आरपीएफ के नाम से भी जाना जाता है, उसके महाप्रमुख या महानिदेशक होंगे, ठीक है। इसकी स्थापना जो आरपीएफ की स्थापना 2 जुलाई अठारह सौ बहत्तर को हुई है।
और हुई थी और इसका जो मुख्यालय वो नई दिल्ली में है। ठीक, ये हमारे दिखाए जा रहे हैं मनोज यादव जी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ठीक है, ध्यान दीजिएगा, आपसे क्रम भी पूछ सकता है। तो ये नियुक्त किया गया है डीजी राकेश पाल जी को। आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि डीजी राकेश पाल जी जो भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक बने वो कौन से नंबर के महानिदेशक हैं? तो आप क्या बता देंगे? 25वें नंबर के। अब भारतीय तटरक्षक बल जिसे आईसीजी कहा जाता है उसका फुल फॉर्म है इंडियन कोस्ट गार्ड, ठीक है, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और हर वर्ष तटरक्षक दिवस 1 फरवरी को मनाया जाता है। ठीक है, अब जो आपको बता दें कि हमारा जो भारत भारतीय तटरक्षक बल है वो विश्व का चौथा सबसे बड़ा तटरक्षक बल है। चलिए ये जो आपको दिखाया जा रहा है वो डीजी राकेश पाल जी हैं। ठीक, अब ये थोड़ा हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसे देख लेते हैं। तो राष्ट्रीय प्रसारण दिवस कब मनाया जाता है? तो यह हर हर वर्ष 23 जुलाई को मनाया जाता है। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारे इंस्टा, फेसबुक और टेलीग्राम पेज से जुड़ने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर देखें। Thank you.